नमस्कार स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel ARYA Edu Tech में। आज मैं आप सबों को बीच बहुत ही बड़ी अपडेट लेकर के आया हूँ आपके सेमेस्टर एग्जाम से संबंधित। इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग बहुत ही अच्छे तरह से समझ जाएंगे कि आपका एग्ज़ाम कैसे होगा और क्यों मैं ये बात बता रहा हूँ ये इस नोटिस के माध्यम से ये आप जान पाएंगे। इसलिए अंत तक आप वीडियो के साथ बने हुए रहें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक करना ना भूलेंगे। देखिए ये नोटिस है आज ही का, जिसका डेट क्या है भाई, तो डेट है आज का ही आपका छब्बीस आठ। लेटर नंबर क्या है तो टू थ्री जीरो थ्री। ये लेटर जो है एग्जामिनेशन कंट्रोलर के द्वारा जारी किया गया है। इसमें बताया क्या जा रहा है, तो इसमें बताया जा रहा है कि आपका जो सेमेस्टर एग्जाम है, सेमेस्टर वन का एग्ज़ाम, ठीक है, ओल्ड सिलेबस का, ठीक है, ऑड सेमेस्टर ऑड ये है, फिर सेमेस्टर टू का, इसके अलावा ओल्ड सिलेबस का फर्स्ट सेमेस्टर का ही एग्ज़ाम, सेकंड सेमेस्टर का भी, इसके अलावा थर्ड सेमेस्टर के एली का एग्ज़ाम, थर्ड सेमेस्टर के Backlog का एग्ज़ाम, फिफ्थ सेमेस्टर के एली का एग्ज़ाम, इसके बाद जो है आपका फिफ्थ सेमेस्टर के Backlog का एग्ज़ाम, फोर्थ सेमेस्टर का एग्ज़ाम और जो है सिक्स सेमेस्टर का एग्ज़ाम, और फिर इसके बाद कहा जा रहा है पार्ट टाइम डिप्लोमा का एग्ज़ाम, ये सभी का जो है, और इसके अलावा जितने भी Backlog हैं वो मतलब फोर्थ सेमेस्टर और सिक्स सेमेस्टर जो पार्ट टाइम डिप्लोमा में है वो लोग के लिए, मतलब जितने भी हैं first semester, second semester, third LE, fourth semester regular, fifth semester LE, six semester, और जितने का भी किसी भी सेमेस्टर में कैरी हो या फिर जो भी स्टूडेंट Backlog हो, उन सबसे संबंधित ये न्यूज़ है। तो आप लोग इसे देखें और समझें। क्या कहा जा रहा है कि इसमें बताया जा रहा है कि आपका Exam Form का जो है आवेदन फॉर्म भरने से संबंधित, इसमें किसके लिए, इस सब के आवेदन फॉर्म के भरने से संबंधित न्यूज़ है इसमें। अब देखते हैं आगे क्या है जो। देखिए, उपरोक्त विषयक निर्गत संदर्भित पत्र के आलोक में पूर्व की निर्धारित तिथि को विस्तारित करते हुए निम्नांकित परीक्षा में सम्मिलित होने हेतु पार्षद के वेबसाइट पर उपलब्ध कराए गए विहित प्रपत्र में निम्न अनुसार ऑनलाइन आवेदन भरकर उसकी एक प्रति जिस छात्र का प्राचार्य द्वारा अभिप्रमाणित छायाचित्र चिपकाया गया हो। ये जो है प्रिंसिपल को बोला जा रहा है, बच्चों को नहीं बोला जा रहा है। नामों की सूची के साथ तीन प्रति जो है अंग्रेजी में एक प्रति आवेदन के साथ और दो सेट अलग से ये जमा करना है शुल्क के साथ। अब देखिए बच्चों को क्या करना है, तो बच्चों लोग जो हैं वो जो है अपना फॉर्म डाउनलोड करेंगे SBTE के वेबसाइट से जा कर के। उसका वीडियो डाला हुआ है पहले कि SBTE के साइट से आप लोग कैसे फॉर्म भरते हैं, मैं उसका link डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा।
अब आइए देखते हैं क्या है जो। तो आपका फॉर्म भरने का लास्ट डेट जो है छः तारीख है। छः तारीख क्या कहा जा रहा है कि ये पार्षद में कॉलेज के द्वारा छः तारीख तक जो है जमा कर दिया जाए बोर्ड में, SBTE बोर्ड में। मतलब कि आपको उससे दो दिन पहले चार तारीख तक ही कॉलेज में जमा कर देना होगा। तो अब डाउनलोड कैसे होगा? तो देखिए अभी तक आप लोग का फॉर्म डाउनलोड नहीं हो पा रहा होगा, फॉर्म नहीं फिल कर पा रहे होंगे, कारण कि SBTE बोर्ड के पोर्टल पर आपका टर्म वर्क का मार्क्स, इंटरनल असेसमेंट में क्लास टेस्ट और टीचर असेसमेंट का मार्क्स, ये वेबसाइट पर SBTE के वेबसाइट पर अपलोड करना होता है कॉलेज के द्वारा, और वो अभी तक अपलोड नहीं किया गया है। जब कॉलेज के द्वारा वो मार्क्स अपलोड कर दिया जाएगा तब आप लोग का फॉर्म डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये चीज़ की जानकारी आपके कॉलेज के द्वारा आपको मिल जाएगी कि कब से आपका फॉर्म डाउनलोड होना स्टार्ट होगा। ये आपके व्हाट्सएप ग्रुप में इसका इन्फॉर्मेशन दे दिया जाएगा कॉलेज के द्वारा। क्योंकि जब तक कॉलेज से मार्क्स की एंट्री नहीं होगी ऑनलाइन तब तक आपका फॉर्म डाउनलोड नहीं होगा। तो आइए अब देखते हैं क्या है जो। तो सेमेस्टर वन का जो है आपका एग्ज़ाम होगा अभी, उसका फॉर्म फिलअप करना है बच्चों को। सेमेस्टर सेकंड का जो Backlog वाले हैं उनका होगा, या फिर जिसका सेमेस्टर वन का भी Backlog है वो भी होगा। सेमेस्टर थर्ड का बता ही दिया हूँ मैंने कि LE का होगा, Backlog का होगा, थर्ड का, फिफ्थ का LE होगा, फिफ्थ का Backlog होगा। फिर जो है फोर्थ सेमेस्टर रेगुलर का होगा, या फिर जो Backlog है फोर्थ सेमेस्टर के उनका भी होगा। इसके बाद सिक्स सेमेस्टर के रेगुलर स्टूडेंट का होगा, और जिनका अगर कोई पेपर में Backlog रह गया वो भी उसके साथ में ही सिक्स सेमेस्टर का ही फॉर्म भरेंगे अपना, और कोई पेपर अगर Backlog है तो उसका भी साथ में भर देंगे। फोर्थ सेमेस्टर वाले के लिए एक और मैं बता देता हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी है ये, कि अगर आपका कोई भी paper first semester second third में अगर जब बैक रह गया हो, कैरी जिस पेपर में हो, उसको आप क्लियर कर लेंगे, नहीं तो फिफ्थ सेमेस्टर में जाने के बाद आपको बहुत दिक्कत होगी, आप फिफ्थ सेमेस्टर का फॉर्म नहीं भर पाएंगे आगे से, ऐसा बोर्ड करने जा रही है। इस चलते अभी आप अपना जो भी कैरी पेपर है उसको क्लियर कर लेंगे, ठीक है। तो सब लोग के जो है फॉर्म भरने का लास्ट डेट हो गया छः सितंबर तक। ये जो छः सितंबर तक कॉलेज के द्वारा जमा करने का डेट है, आपके लिए चार तारीख तक ही शायद कॉलेज के द्वारा निर्धारित किया जाएगा, या उससे भी पहले ही निर्धारित कर दिया जाए कि इतना तारीख तक आप लोग कॉलेज में लाके जमा कर दें। अब आप लोग जो है फॉर्म कब से डाउनलोड होगा तो ये कॉलेज के द्वारा बता दिया जाएगा, ये मैंने बता दिया हूँ। अब देखिए परीक्षा कैसे होगा, ऑनलाइन होगा कि ऑफलाइन होगा। सबसे ज़्यादा जो संशय की स्थिति है ये इसी विषय पर है कि परीक्षा ऑनलाइन होगा कि ऑफलाइन होगा। तो देखिए उसको अब मैं दूर करता हूँ। देखो यहाँ पर बताया जा रहा है कि परीक्षा का आवेदन फॉर्म तो ऑनलाइन ही जमा होगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है।
इसके बाद क्या कहा जा रहा है कि यदि कोई छात्र उपरोक्त परीक्षा में पूर्व की परीक्षा में सम्मिलित हुए, वैसे पूर्ववर्ती मतलब जो Backlog छात्र हैं के रूप में संबंधित पूर्व परीक्षा के सी टी टी है, मतलब जो Backlog वाले होते हैं उनको नहीं देना पड़ता है, या फिर जो कैरी पेपर होता है उनका सी टी का एग्ज़ाम क्लास टेस्ट नहीं देना पड़ता, ये वही बताया जा रहा है। ये आपसे संबंधित नहीं है, कॉलेज के द्वारा किया जाएगा, इसे आपको भी नहीं देना पड़ता, ये आपके लिए हुआ जानकारी। टर्म वर्क लेकिन बशर्ते ऐसे छात्रों की संबंधित पूर्व परीक्षा के टर्म वर्क में उत्तीर्ण रहे हों। अगर जब आपका टर्म वर्क में उत्तीर्ण रहिएगा तब भी जो है आपका कैरी पेपर रहता है, नहीं तो सब पेपर का देना पड़ता है। अब इसके बाद क्या है, परीक्षा के सामान्य नियम जो है वो रहेगा। कंडिका आठ के अनुसार जो नियम है उसके अनुसार ऑनलाइन आवेदन से पूर्व जो है सी टी और टी ए का मार्क्स, इसके अलावा टर्म वर्क का मार्क्स, यदि उसमें कोई त्रुटि है मतलब कोई गलती हो गया तो उसको ऑनलाइन एंट्री करते वक्त ही जो सुधार करवा लिया जाए, ये बताया जा रहा है। अब देखिए जो मैं मुख्य विषय पर आता हूँ जो सात नंबर में है आपका परीक्षा शुल्क। तो परीक्षा शुल्क एस सी एस टी निःशक्त एवं छात्राओं को साढ़े सात सौ रुपया, लड़की लोग के लिए साढ़े सात सौ, बाकी सब लड़कन के लिए एक हज़ार। एस सी एस टी और जो डी क्यू है और लड़की को साढ़े सात सौ लगेगा। जनरल ओ बी सी बी सी ये वन टू मतलब दोनों, वो सबको एक हज़ार रुपया देना होगा। इसके साथ एक चीज़ क्लियर हो गया कि जब आपका एग्जाम, ये सबसे बहुत बड़ी अपडेट है जो मैं अभी आपको बताने जा रहा हूँ, ध्यान से सुनेंगे आप लोग। पिछले बार जब प्रमोट किया गया था, ऑनलाइन एग्जाम लिया गया था, तब फॉर्म का चार्ज था पाँच सौ रुपया, और जब ऑफलाइन एग्जाम होता है तब फॉर्म का चार्ज होता है एक हज़ार रुपया, और S C S T D Q और गर्ल के लिए साढ़े सात सौ रुपया। यहाँ भी आपको वही दिख रहा है, एक हज़ार और साढ़े सात सौ। इससे क्या आप लोग समझ रहे हैं? जनरल रूल है एक हज़ार और साढ़े सात सौ का मतलब ऑफलाइन एग्जाम पेन और पेपर मोड में, क्योंकि इसमें खर्चा ज़्यादा लगता है बोर्ड को तो ज़्यादा पैसा लेता है, एक हज़ार रुपया ले रहा है, मतलब उसको क्वेश्चन छपावे के दाम निकाल रहा है, कॉपी छपवाने का भी दाम निकाल रहा है वो। इसका मतलब है कि आपको क्वेश्चन और कॉपी दिया जाएगा, ऑफलाइन एग्जाम लिया जाएगा। क्लियर हो गए आप लोग? एग्जाम ऑफलाइन होगा। इसके साथ में आप लोग गांठ बांध लें, परीक्षा के तैयारी में जुट जाएं। परीक्षा ऑफलाइन होगी, हर हाल में होगी। अब एक हज़ार रुपया ले रहा है चूँकि आपसे, तो परीक्षा होगा ऑफलाइन। क्लियर हो गया आप लोग का सब संशय, परीक्षा कैसे होगी जो। अब देखिए आगे क्या कहा जा रहा है, अगर छः तारीख के बाद जमा कीजिएगा तो निर्धारित तिथि के बाद आपको सौ रुपया प्रतिदिन के हिसाब से विलंब दंड दिया जाएगा। नौ तारीख तक जमा होगा, ठीक है, नौ तारीख तक जमा होगा विलंब शुल्क के साथ, उसके बाद जमा नहीं होगा, ठीक है। तो नौ तारीख तक माने छः के लग जाएगा आपको सौ रुपया, सात के सौ रुपया, आठों के सौ रुपया, नौ के जमा हो रहा है तो नौ के सौ रुपया, सब जोड़ लीजिएगा। और हो सकता है कॉलेज वाला अगर जब आप लोग पाँचों तारीख के जमा कर जाइए या छः के भी, तब आपसे चार्ज ले लें, कारण कि वो तो आपको जाएंगे एक ही दिन जमा करने के लिए, कहेंगे कि हम जाएंगे आठ तारीख के जमा करने, तो एक ही बार में चार्ज देना पड़ जाएगा पूरा का। इस चलते आप लोग लेट फाइन के चक्कर में नहीं रहिए, टाइम से पहले जमा कर दीजिए और परीक्षा के तैयारी में जुट जाइएगा। पोर्टल खुलेगा उसका भी मैं बना दूंगा वीडियो कि पोर्टल कब खुल रहा है आपका। मार्क्स जब कॉलेज से एंट्री हो जाएगा तब पोर्टल खुल जाएगा, ठीक है। तो अब आप लोग परीक्षा की तैयारी में जुटे रहें, परीक्षा ऑफलाइन होने जा रही है, कोई संशय नहीं, किंतु परंतु कुछ नहीं है, एकदम एक line, offline exam, online form filling. Form filling कैसे होगा? ऑनलाइन होगा। उपरोक्त परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए ऑनलाइन आवेदन करना है, ऑनलाइन फॉर्म फिलिंग करेंगे आप लोग, उसका जो है प्रिंट आउट निकाल के कॉलेज में जमा कर देना है, जितना आपको चार्ज लग रहा है उसके साथ में, एक हज़ार या साढ़े सात सौ जैसा भी हो उसके साथ में। अब फॉर्म कैसे भरना है ये अगर आप नहीं जानते हैं तो उसका वीडियो में मैं डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में लिंक, आप लोग देख लेंगे, ठीक है। इसमें एक फ़ोटो साटना होता है आपको, वही सब चीज़ें बताया जा रहा है। इस नोटिस आप तक तो पहुंची गई होगी, अगर आप तक नहीं पहुंची है तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इस नोटिस को भी डाउनलोड करने के लिए लिंक दे दूंगा, वहां से आप लोग डाउनलोड कर लेंगे। अगर कोई संशय होगी तो आप लोग कमेंट करके बताइए, और आप लोग कहेंगे तो मैं एक दिन लाइव आ करके आपके सभी सवालों का जवाब दे दूंगा, ठीक है। तो आप लोग जब कहें कमेंट करके बताइए कि कब आप लोग चाहते हैं कि मैं लाइव आऊँ और जो है आपके सवालों का जवाब दूं। जब आप कहेंगे तब मैं एक दिन लाइव आ जाऊंगा, आपके सभी सवालों का मैं जवाब दे दूंगा, ठीक है। तो आप लोग परीक्षा की तैयारी में जुटे रहिए, और वीडियो अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तब तक के लिए धन्यवाद, फिर मिलते हैं किसी नई जानकारी के साथ एक नए वीडियो में।